अब ये एग्ज़ामिनेशन जो कंडक्ट करवाया जा रहा है, इसमें 20 तारीख तक, नवंबर 20 तारीख तक फॉर्म फिलअप कर सकते हैं ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों माध्यम से। इसके बाद जो पहला एग्ज़ामिनेशन होगा, ऑनलाइन टेस्ट होगा, वो ट्वेंटी सिक्स को एग्ज़ाम लेने वाले हैं। बेसिकली इसका जो पर्पस है वो उन बच्चों को तलाशना जो गांव में हैं, सुविधा जिनके पास बहुत अच्छा नहीं है, जो बहुत अच्छा करना चाहते हैं, जिन्होंने बड़ा सपना देखा है और कुछ बेहतर करके दिखाना चाहते हैं, ऐसे बच्चों के सपने तराशने का काम करता है गोल संस्थान। और कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनका मेडिकल इंजीनियरिंग के अलावा जैसे सिविल सर्विसेज, लॉ प्रोफेशनल या मैनेजमेंट के कोर्स में भी बहुत अच्छा प्रदर्शन किया है। इन सारे बच्चों का रिजल्ट सेमिनार के माध्यम से उन्हें, उनके सामने प्रस्तुत किया जाएगा। वो सरप्राइज होता है जब वो सेमिनार में आएंगे, उनके रैंक वहीं पे बता दिया जाएगा कि ये आपका मार्क्स है, और जो बहुत अच्छा प्रदर्शन करेंगे उन्हें जैसे लैपटॉप मिलेगा, टैब मिलेगा, बैग मिलेगा, घड़ी मिलेगा, कुछ ऐसे प्रोत्साहित करने वाला अवार्ड मिलता है।
नमस्कार, मैं स्वीटी और आप देख रहे हैं the HD news. पिछले 26 सालों से Goal Institute लगातार बेहतर से बेहतर रिजल्ट दे रहा है और ऐसे में Goal Institute की तरफ से एक बार फिर से जीटीएसी कंडक्ट करवाया जा रहा है, यानी कि गोल टैलेंट सर्च एग्जाम। इस गोल टैलेंट सर्च एग्जाम में सिक्स टू ट्वेल्थ के बच्चे बैठ सकते हैं, सिर्फ बिहार के ही नहीं बल्कि अदर स्टेट के भी बच्चे इसमें बैठ सकते हैं। पूरी जानकारी के लिए, बातचीत करने के लिए हमारे साथ Goal Institute के डायरेक्टर विपिन सर हैं। जानेंगे कि क्या कुछ जीटीएसी के माध्यम से उन्होंने करवाया। सर, बहुत बहुत पहले स्वागत है HD news में आपका।
ये तो goal talent search, thank you so much.
Sir, पहला सवाल ये है कि जीटीएसी है क्या और किन किन बच्चों के लिए है? सिर्फ बिहार के बच्चों के लिए या अदर स्टेट के बच्चे के लिए? अदर स्टेट के बच्चे के लिए है तो कौन से किन किन स्टेट के बच्चे के लिए?
Goal talent search examination एक ऐसी व्यवस्था है जो गोल संस्थान के साथ पिछले 2011 से लगातार चल रही है और यह बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, वेस्ट बंगाल, यूपी कई राज्यों के छात्र यहाँ पे उपस्थित होते हैं। क्लास सिक्स टू टेन होते हैं और एलेवन ट्वेल्थ में जो मेडिकल इंजीनियरिंग की तैयारी कर रहे हैं ऐसे बच्चे भी हो सकते हैं। बेसिकली इसका जो पर्पस है वो उन बच्चों को तलाशना जो गांव में हैं, सुविधा जिनके पास बहुत अच्छा नहीं है, जो बहुत अच्छा करना चाहते हैं, जिन्होंने बड़ा सपना देखा है और कुछ बेहतर करके दिखाना चाहते हैं, ऐसे बच्चों के सपने तराशने का काम करता है गोल संस्थान। और इस कड़ी में जिस प्रकार से बच्चों का रुझान आया है, पहले के दिनों में जिस प्रकार के बच्चे हमारे साथ जुड़े, गोल टैलेंट सर्च एग्जामिनेशन देकर साल दर साल प्रोत्साहित होते हुए आगे बढ़ते गए, इन बच्चों का बहुत सकारात्मक रिजल्ट्स भी आए हैं। क्योंकि जब उनका एग्ज़ाम होता है, एग्ज़ाम में इनके परफॉर्मेंस होते हैं, उन उनकी कमियां उसमें देखी जाती है, उनको महसूस होता है कि ये एरिया मेरा कमज़ोर है, इसमें और मेहनत करना चाहिए। हमारे एक्सपर्ट उन बच्चों को गाइड करते हैं और ये सब एक ऐसी व्यवस्था कायम करता है, एक ऐसा ऐसा सिचुएशन क्रिएट करता है कि बच्चों में प्रोत्साहन मिलता है, उत्साह बढ़ता है, आगे करने की इच्छा शक्ति जागती है और ये बच्चा धीरे धीरे बेहतर करना शुरू करता है। आप ऐसे समझिए कि क्लास सिक्स क्लास से अगर कोई बच्चे इसमें शुरू करते हैं, सिक्स में उनका मार्क्स अगर कम आता है तो सेवेंथ में, एट्थ में, नाइन्थ में कंटिन्यूसली इनके जो प्रयास है वो बेहतर होते चला जाता है। और लास्ट में जब एलेवेंथ ट्वेल्थ करता है बच्चा, उसके बाद हमने देखा है बहुत सारे छात्र मेडिकल और इंजीनियरिंग के सिर्फ शीर्ष पे स्थापित मेडिकल कॉलेज और इंजीनियरिंग कॉलेजेस में अपना एडमिशन लिया है। और कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनका मेडिकल इंजीनियरिंग के अलावा जैसे सिविल सर्विसेज, लॉ प्रोफेशनल या मैनेजमेंट के कोर्स में भी बहुत अच्छा प्रदर्शन किया है। तो ये जो व्यवस्था है वो कुछ इस प्रकार से कि बच्चे जो चाहते हैं आगे बनना, उसके बनने की दिशा में कैसे जो रास्ता है उसको प्रशस्त किया जाए, आसान किया जाए। और आज के कॉम्पिटिटिव एरा जैसे एक लाख चालीस, एक सौ चालीस करोड़ जनसंख्या है हमारी, तो इतनी बड़ी जनसंख्या में जो कंपटीशन है एक सीट के लिए हज़ार बच्चे होते हैं, तो उस कंपटीशन का फ्लेवर इन बच्चों को पहले से पता होना चाहिए। और इसी कड़ी में संस्थान की जो जवाबदेही है, हमारी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये बैक टू सोसाइटी वापस जाना, उन बच्चों तक पहुंचना, क्योंकि वहीं से मान सम्मान प्रतिष्ठा जो भी संस्थान को मिला है उन, उन उस समाज के द्वारा मिला है, लोगों के द्वारा मिला है, तो कैसे हमें वापस जाकर देना है। तो ये है हमारा जीटीएसई का पर्पस। अब ये एग्जामिनेशन जो कंडक्ट करवाया जा रहा है इसमें 20 तारीख तक, नवंबर 20 तारीख तक फॉर्म फिलअप कर सकते हैं ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों माध्यम से। इसके बाद जो पहला एग्जामिनेशन होगा, ऑनलाइन टेस्ट होगा, वो ट्वेंटी सिक्स को एग्ज़ाम लेने वाले हैं और ये एआई बेस्ड होगा। हमारी कोशिश होगी कि बिल्कुल ट्रांसपेरेंट एग्ज़ाम हो और जैसे कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन होता है जिसका एटमॉस्फेयर होता है, जो टेम्परामेंट एग्जामिनेशन हॉल का होता है, बच्चों को वो सारी चीज़ें देनी है ताकि उन्हें एहसास हो कि मैं जो कंपटीशन दे रहा हूँ इतने बच्चों के बीच में, इसमें हमारा जो परफॉर्मेंस है वो अपने स्थान को इंडिकेट करेगा और वो हमारे लिए एक भूमिका निभाएगा। और फिर उसके बाद जो दूसरा एग्जामिनेशन, पहले एग्जामिनेशन के रिजल्ट्स आएंगे, दूसरे एग्जामिनेशन 10 दिसंबर को होना तय हुआ है। किसी कारण से कभी अगर कुछ चेंजेस होता है तो इसके इन्फॉर्मेशन माध्यम से जो जो कॉन्टैक्ट माध्यम है, जो हमारा वहाँ तक पहुँचने का माध्यम है बच्चों तक, उस माध्यम से बच्चों को बता भी दिया जाता है। वैसे 10 दिसंबर का हमारा सेकंड टेस्ट हो रहा है और सेकंड टेस्ट जो होना है वो ऑफलाइन टेस्ट होगा, क्योंकि ऑनलाइन में कभी एक संभावना बन जाती है, क्वेश्चन मार्क बच्चों के दिमाग में रह सकता है कि पता नहीं जो एग्ज़ाम हुआ है कितना ट्रांसपेरेंट हुआ है। तो सेकंड एग्जामिनेशन को भी हम लोगों ने ऑफलाइन रखा है और बिल्कुल इसका ख्याल रखा जाता है कि किसी बच्चे को अपने रिजल्ट या किसी और के रिजल्ट पे कोई एक परसेंट का भी क्वेश्चन मार्क ना हो, जैसे कंपटीशन में होता है। एक साथ ही एक क्वेश्चन पेपर का सारे सेंटर पे एग्ज़ाम होना, निश्चित रूप से ये सिर्फ डेटा कलेक्शन का बात नहीं होता, हम लोग तो डेटा मांगते भी नहीं हैं। तो बच्चों को उस लेवल पे तैयार करने की व्यवस्था है, उस लेवल पे उन्हें उनके अंदर सोच डेवलप करने की व्यवस्था है, जिस लेवल पर आगे चलकर उनको कंपटीशन फेस करना है। सेकंड एग्जामिनेशन क्वालिफाई करने वाले जो भी बच्चे होंगे, इन सारे बच्चों का रिजल्ट सेमिनार के माध्यम से उन्हें उनके सामने प्रस्तुत किया जाएगा। वो सरप्राइज होता है, जब वो सेमिनार में आएंगे उनके रैंक वहीं पे बता दिया जाएगा कि ये आपका मार्क्स है, और जो बहुत अच्छा प्रदर्शन करेंगे उन्हें जैसे लैपटॉप मिलेगा, टैब मिलेगा, बैग मिलेगा, घड़ी मिलेगा, कुछ ऐसे प्रोत्साहित करने वाला अवार्ड मिलता है, कुछ कैश अवार्ड मिलता है। सब मिलाकर जिन बच्चों को वहाँ पर जितने लोग, जितने बच्चे वहाँ पार्टिसिपेंट्स होते हैं जो सेकंड फेज में हमारे पास आकर सेमिनार तक पहुँचते हैं, सबों को मेडल और सर्टिफिकेट दिया जाता है। और ये सब जो कुछ मिल रहा है, हो सकता है इसका जो ऐसे वैल्यू कहा जाए तो कम हो, लेकिन ये इतना महत्वपूर्ण होता है कि बच्चों के उत्साह को बढ़ा देता है। और बढ़े हुए उत्साह से अगर वह स्टूडेंट उस लेवल पे तैयारी करता है, अपनी कमियों को ढूंढ कर उसे सुधारने की कोशिश करता है, तो निरंतर उसमें सुधार की गुंजाइश बनी रहती है, बेहतर करता है।
सर, इतने सालों से आप लोग कंडक्ट करवा रहे हैं जीटीएससी, तो क्या लगता है कि बच्चे जो हैं बढ़ चढ़ कर हिस्सा फिर से लेंगे?
लगातार बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं। बीच के कोविड काल में भी मैं बताऊं कि लगातार उन बच्चों का प्रयास हमेशा रहा, जैसे क्लास सेवन्थ या एट्थ में जो बच्चे थे, अब कोविड काल में वो नाइन्थ में गए, टेंथ में गए, इन सारे बच्चे कोविड में भी जुड़े रहे और हर बार अपने बेहतर प्रदर्शन के लिए प्रयास करते रहे और बेहतर प्रदर्शन उन्होंने किया भी। जिन जो बच्चे सिंसियर हैं, जो बच्चे अच्छे हैं, जो अच्छा करना चाहते हैं, उनके लिए तो ओपन प्लेटफॉर्म है, वो अच्छा करते रहे, इस बार भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं और बड़ी संख्या में इस बार बच्चे हिस्सा लेने की स्थिति में हम लोगों को अभी तक दिख रहा है जो रुझान है। अब हम लोग बीस तारीख तक ही ओपन रखे हैं, यदि डेट बढ़ गया किसी कारण से तो संख्या और भी बढ़ जाएगी, लेकिन अभी तक हम लोगों ने स्टिक किया है कि बीस तारीख तक ही रखें, क्योंकि जितने हमारी क्षमता है उस लेवल पे बच्चे आ चुके हैं हमारे पास।
सर, जो बच्चे फाइनेंशियली वीक हैं उनके लिए क्या है आपके इंस्टीट्यूट में ऐसा, जो Doctor या Engineer बनना चाहते हैं लेकिन वो असम?
तो गोल टैलेंट सर्च एग्ज़ाम में जो बच्चे क्वालिफाई कर रहे हैं, ये तो गेटवे है हमारा जहाँ से बच्चे की एंट्री शुरू हो सकती है। तो बच्चे जो goal talent search examination appear करते हैं, ऐसे बच्चे का जो मार्क्स होता है उस मार्क्स के आधार पे उन्हें स्कॉलरशिप देने का प्रावधान है। ये बरसों से चलता आ रहा है। हालांकि इसे बहुत ज़्यादा हम लोगों ने हाईलाइट कभी नहीं किया है, क्योंकि मेरा मकसद गोल टैलेंट सर्च एग्जामिनेशन के माध्यम से बच्चों का एडमिशन लेना सिर्फ नहीं है। ठीक है, वो अगर चाहते हैं गोल में आना चाहते हैं, गोल उनके सिलेक्शन में, उनके चयन में गोल भी अगर संस्थान दिखता है कि हम, हम अच्छी पढ़ाई दे रहे हैं, हमारा रिजल्ट अच्छा होता है, अगर उससे सेटिस्फाइड वो हैं, हमारे पास आएँ, निश्चित रूप से उन्हें वो सारी सुविधाएं दी जाती है। तो ज़ीरो परसेंट से लेकर हंड्रेड परसेंट तक स्कॉलरशिप देने की व्यवस्था है। यहाँ तक कि कुछ बच्चे जो बहुत अच्छे प्रदर्शन करते हैं उन्हें सारी सुविधाएं, सारी, सारे जो पढ़ाई से रहने का, पढ़ाई का खर्च, रहने का खर्च, वो सारी व्यवस्थाएं संस्थान देते आई है और इसके अच्छे रिजल्ट्स भी आए हैं।
इस जीटीएसी में अब तक कितने स्टूडेंट्स पार्टिसिपेट कर चुके हैं जो जो पिछले बार?
अगर पिछले 2011 से बात कही जाए तो लाखों बच्चे हैं, उसकी संख्या तो एग्जैक्ट मेरे दिमाग में अभी नहीं है, लेकिन लाखों बच्चे हैं। हर साल आप समझें 20 से पच्चीस हज़ार से ज़्यादा बच्चे अपीयर हो रहे हैं। कभी कभी घटा है, कभी कम भी हुए हैं, लेकिन 20 और पच्चीस हज़ार के एवरेज बच्चे आते रहे हैं पहले के दिनों में, और इस बार तो और ज़्यादा आने की संभावना बन रही है। तो एक बहुत बड़ी संख्या है जो बच्चे इसमें आकर अपने आप को जांचना चाहते हैं, परखना चाहते हैं, कॉम्पिटिटिव माहौल का अनुभव करना चाहते हैं, अपनी गलतियों को सुधारना चाहते हैं, और ऐसे बच्चों के लिए सबसे अच्छा प्लेटफॉर्म है। ऐसे एग्जामिनेशन में ज़रूर पार्टिसिपेट करना चाहिए, कमियों को जांचना परखना चाहिए, सुधारने का जो गुंजाइश है उसे ईमानदारी से पूरा करना चाहिए। सही दिशा भी दिया जाता है वेबिनार या सेमिनार में। एक तो सेमिनार होता है, और जो बच्चे हमारे पास नहीं आ पाए किसी कारण से, चूँकि इतने स्टेट के की कहानियाँ हैं, हर स्टेट में वैसे हम लोग जाएंगे, लेकिन जो बच्चे हमारे सेमिनार में नहीं आते उनको वेबिनार के माध्यम से हमारे एक्सपर्ट जो Doctor Engineer के अलावा I S, I P S, law professional बनना चाहते हैं, उस
जो अपना लक्ष्य से भटक जाते हैं उनके लिए मोटिवेशन भी होता है।
अब भटके तो नहीं कहेंगे अभी, चूँकि टेंथ तक तो बच्चे मैक्सिमम होते हैं हमारे, तो भटक तो नहीं गए हैं, बल्कि वो भटक सकते हैं, इसकी गुंजाइश है। तो ना भटके इसके लिए हम हमारे एक्सपर्ट्स होते हैं, हमारे हर अलग-अलग फील्ड के जो जानकार हैं, उनके माध्यम से उनकी काउंसलिंग दिलवाना, उनको गाइड करना, उनको रास्ता दिखाना, ये हमारा मकसद है। और मैं समझता हूँ बहुत पवित्र काम है जो हम लोग कर रहे हैं। अ, बच्चों को और बाकी पेरेंट्स को इस पे विश्वास है और उनका हमेशा हम लोगों का साथ मिल रहा है, हमारा भी उत्साह बढ़ रहा है और हम बेहतर करने की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद सर हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो अगर सिक्स टू ट्वेल्थ के बच्चे इस एग्ज़ाम में बैठते हैं और अपना किस्मत आजमा सकते हैं, तो ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें the HD news.